हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार, स्वागत है आप सभी का study with gyan prakash में। देखिए, केंद्रीय माध्यमिक शिक्षा बोर्ड यानी कि CBSE के द्वारा जो सीटेट की परीक्षा होने वाली थी 5 जुलाई को, उसको लेकर अभ्यर्थी खासे असमंजस में थे कि वर्तमान परिस्थितियों में ये परीक्षा हो पाएगी या नहीं हो पाएगी। तो यह बात बिल्कुल अब क्लियर हो गई है कि ये परीक्षा अब किस तारीख को होगी। तो फ्रेंड्स, यहाँ पर जो सूचना हमें प्राप्त हो रही है उसके मुताबिक ये परीक्षा जो है वो विशेष इंस्ट्रक्शन के साथ 5 जुलाई को ही करवाई जाएगी। तो आपके मन में जो ये डाउट था कि एग्ज़ाम 5 जुलाई को होगा या नहीं होगा, तो ये डाउट बिल्कुल क्लियर हो गया है। परीक्षा 5 जुलाई को ही हो रही है। तो यहाँ पर कुछ विशेष हिदायतें दी जा रही हैं अभ्यर्थियों को, और परीक्षा केंद्रों पर भी अब पूरी तैयारी की जा रही है। पूरा परिसर सैनिटाइज किया जाएगा और स्कूल परिसर को क्वारंटाइन केंद्र बनाया गया था जहाँ पर, तो वहाँ के हर कमरे की अच्छे से धुलाई करवाई जाएगी, सफाई करवाई जाएगी। और ये जो परीक्षा है ये 5 जुलाई को ही करवाने की तैयारी हो गई है। और इस बार प्रदेश के लगभग सभी जिला मुख्यालयों में परीक्षा केंद्र बनाया जाएगा। इससे अभ्यर्थी को परीक्षा देने के लिए दूसरे शहर में नहीं जाना होगा और परीक्षा के दौरान सोशल डिस्टेंसिंग का पालन हो, इसके लिए केंद्रों की संख्या भी बढ़ेगी। एक कक्षा में 10 से 12 अभ्यर्थी ही बैठाए जाएंगे और हर अभ्यर्थी के बीच की जो दूरी होगी वो 4 से लेकर 5 फीट के बीच में रखी जाएगी। सीटेट की परीक्षा जो होगी वो 2 पालियों में होगी, 1 से 5वीं तक के लिए पहला पेपर और सेकंड पेपर छठी से लेकर 8वीं तक के लिए होता है। और सीटेट की परीक्षा जैसा कि आप जानते हैं, अगर आप उत्तीर्ण होते हैं तो उसके बाद केंद्रीय विद्यालय, नवोदय विद्यालय, CBSE स्कूल और यूपी में भी जो शिक्षक भर्ती आती है उसमें भी आपको अध्यापक बनने का मौका मिलेगा। तो जो डेट थी और डेट पर जो संशय थी कि परीक्षा 5 जुलाई को होगी या नहीं होगी, तो फ्रेंड्स ये बिल्कुल क्लियर हो गई है डेट। अब ये परीक्षा जो होगी वो 5 जुलाई को ही हो रही है। तो सभी को बेस्ट ऑफ लक, तैयारी में लगे लग जाइए। और ये परीक्षा आपके गृह जनपद में ही होगी, तो दूर आपको जाना भी नहीं है और अच्छे से तैयारी करिए। अभी पर्याप्त समय है, लगभग एक महीने का, सब कुछ दोहरा लीजिएगा, ठीक है। और इसकी क्लासेस भी बहुत जल्द स्टार्ट कर दी जाएंगी, तो जो रही सही कसर रहेगी वो भी दूर हो जाएगी और इस बार की परीक्षा में आप बेहतर अंक लेकर उत्तीर्ण होंगे। Have a great day. जय हिंद।